Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग एक नया लेक्चर जिसमें हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, dysmenorrhoea, है ना। हम लोग किसके बारे में पढ़ रहे थे? womens health के बारे में पढ़ रहे थे, और इसमें हम लोग अपना नया लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं dysmenorrhoea. तो लास्ट हम लोगों ने पीसीओएस पढ़ लिया था, उम्मीद है उसको पढ़ लिया होगा और साथ साथ में मेंस्ट्रुअल साइकिल रिपीट कर ली होगी, ठीक है, जो अपना एचएपी में था। तो dysmenorrhoea क्या होता है? तो dysmenorrhoea एक पेनफुल सिचुएशन है। Dysmenorrhoea is the medical term for painful situation, painful menstrual periods. कुछ फीमेल्स को जब मेंस्ट्रुएशन होते हैं तो बहुत पेन होता है और कुछ फीमेल्स को बिल्कुल भी पेन नहीं होते हैं, ठीक है। तो कुछ को क्यों पेन होता है, कुछ को क्यों पेन नहीं होता है, या तो सबको होना चाहिए था या किसी को नहीं होना चाहिए था। तो यानी कि अगर कुछ को हो रहा है तो इसका मतलब ये मेडिकल टर्म बन जाती है। Okay, medical term for painful situation. और कहीं ना कहीं ये बात है, जो चीज नेचुरल हो रही है उसमें क्या नहीं होना चाहिए, आ, एक तरह का कष्ट नहीं होना चाहिए, पेन नहीं होना चाहिए। तो ये पेनफुल मेंस्ट्रुअल पीरियड जो होते हैं वही dysmenorrhoea कहलाता है, which are caused by uterine contraction. इसका कारण क्या होता है? यूट्रिन कॉन्ट्रैक्ट करती है हमारी, ठीक है ना, यूट्रिन कॉन्ट्रैक्ट करती है, उसकी वजह से इसमें कई होता है कि एक्चुअली इसका कॉज तो ये आता है कि ब्लड की सप्लाई रुक जाती है और जब सेल्स टूटते हैं तो कई सारी वजहों से पेन होता है। ओके, यूट्रिन कॉन्ट्रैक्शन इसकी वजह है। Primary dysmenorrhoea refers to the recurrent pain while secondary dysmenorrhoea result from reproductive system disorder. Primary dysmenorrhoea अपना नॉर्मल है, एक नॉर्मल पेन हो रहा है, किसी टाइप की कोई बीमारी नहीं है, पेन हो रहा है केवल यूट्रिन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से। लेकिन अगर सेकेंडरी dysmenorrhoea की बात करूंगा तो ये जो पेन होता है ये रिप्रोडक्टिव सिस्टम के डिसऑर्डर्स की वजह से होता है, ठीक है। बोथ can be treated, दोनों को ठीक किया जा सकता है। बात करें अगर एज की, तो typical age range from primary dysmenorrhoea age between 17 से 22। जो प्राइमरी dysmenorrhoea है वो 17 से 22 साल की एज में रहता है। Secondary dysmenorrhoea is more common in older women, जो एजेड वुमेन हो जाती है उनके अंदर ज्यादा पाया जाता है। कौन? Secondary dysmenorrhoea. तो क्लासिफिकेशन दो है हमारे पास, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी का मतलब क्या है? Painful menstruation not associated with pelvic pathology. Pelvic का मतलब पेल्विक वाले पार्ट, जो हमारा पेल्विक होता है, कमर वाला हिस्सा होता है फीमेल्स का, उसी में वो सारा यूट्रस, ओवरी, फैलोपियन ट्यूब सब पाए जाते हैं। तो पेल्विक से वहां पे यानी कि वहां पर कोई बीमारी नहीं है, बिना बीमारी के आपको पेन हो रहा है तो प्राइमरी। और painful menstruation caused by pelvic pathology, यानी कि आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम में कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से पेन हो रहा है, तो ये सेकेंडरी क्या होता है, dysmenorrhoea कहलाता है, ठीक है। पूरा समझ में आ जाएगा। प्राइमरी dysmenorrhoea को हम लोग pain of normal menstruation cycle कह लो, या स्पास्मोडिक पेन, जो हल्की फुल्की ऐंठन सी उठती है, ठीक है, पेट के थोड़ा सा निचले हिस्से में और थाइस वगैरह तक होती हुई चली जाती है।
शार्प पेल्विक क्रैम्प्स, ठीक है ना, कमर के आसपास बड़े शार्प तीखे से बहुत तेज सा दर्द होता है at the start of menstruation flow. जब ये शुरुआत होती है, मार्क करेंगे इसको, जब शुरुआत होती है उस समय का दर्द जो होता है वो प्राइमरी dysmenorrhoea है। डेफिनेशन की बात करें, primary dysmenorrhoea is cramping, cramping मतलब ऐंठन, जो पेट में ऐसे मरोड़ सी उठती है, ऐंठन। Cramping pain in the lower abdomen occurring just before during the menstruation, menstruation से थोड़े एक दिन पहले या दो दिन पहले बस, ठीक है। In the absence of other disease such as endometriosis, कोई किसी भी प्रकार की डिजीज नहीं हो और दर्द हो तो प्राइमरी है। एक डिजीज का नाम दे दिया है एंडोमेट्रियोसिस, क्या होती है इसको देखेंगे अभी हम लोग। एटियोलॉजी, अब कारण क्या है, ड्यूरिंग मेंस्ट्रुएशन, जब मेंस्ट्रुएशन होता है तो prostaglandin F two alpha is release, एक प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज होता है फ्रॉम the endometrial cell. अभी देखो बेटा, एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम, ये सारी लेयर्स थी यूट्रस की, है ना, रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पढ़ा था, हाँ बोलो हाँ, ठीक है, याद है तो अच्छी बात है, वरना जाके रिवाइज करो। एंडोमेट्रियल सेल्स जो होते हैं यूट्रस के, वहाँ से प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज होता है which makes the uterus contract, जिसकी वजह से यूट्रस क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, टाइट हो जाता है। If the uterus contract too strongly, अगर बहुत तेज कॉन्ट्रैक्ट करेगा, it can press against nearby blood vessels. Contract करने की वजह से उसके पास आसपास की ब्लड वेसल्स होती हैं जो ब्लड की सप्लाई कर रही होती है, वो प्रेस हो जाती हैं। प्रेस हो जाएँगी तो खून आगे नहीं जाएगा। Cutting off supply of oxygen to muscles, तो वहाँ की जब वो ब्लड वेसल्स प्रेस हो गई हैं, जो वहाँ की आसपास की मसल्स को, ठीक है, ब्लड की सप्लाई कर रहे थे, जिसकी वजह से ऑक्सीजन पहुँच रही थी, वो ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगी, ठीक है। You feel pain when part of the muscle briefly loses its supply of oxygen, ischaemia कहते हैं। वो जो थोड़ी देर के लिए ऑक्सीजन की सप्लाई नहीं पहुँचती तो मसल्स में पेन स्टार्ट होता है और वो आपको पेन यहाँ पे फील होता है फीमेल्स को, ठीक है ना। इसको एक इस्केमिया भी कहते हैं, इस्केमिया पढ़ा हुआ हम लोगों ने, इस्केमिक हार्ट डिजीज, है ना। तो इस्केमिया मतलब होता है ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो जाना। क्लियर है। This is associated with painful and sometimes debilitating cramp. Debilitating मतलब जो कमजोर बना दे, असहाय हो जाती है लड़कियाँ, कई बार चक्कर जैसे भी आ जाते हैं, ठीक है। Prostaglandin production occur during the first hour of menses. जो मेंसेस होते हैं, मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल होते हैं, उसके एक घंटे के अंदर ही प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज हो जाता है। पीजी में also cause hyper sensitization of pain terminals. Hyper मतलब हल्का सा भी अगर दबेगा तो बहुत तेज दर्द फील होगा, तो हाइपर सेंसिटिव हो जाती हैं जो टर्मिनल्स होते हैं न्यूरॉन्स के, ठीक है ना, वो हाइपर सेंसिटिव हो जाते हैं pain terminals to physical and chemical stimuli. किसी भी तरह का फिजिकल यानी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट कर रही है या कोई तरह केमिकल है, उसके लिए इतना ज्यादा सेंसिटिव हो जाते हैं कि पेन हमको बहुत तेज मालूम पड़ता है। क्लियर है? ओके, पैथोजेनेसिस की बात करें तो देखो जरा यहां पर क्या हो रहा है। When the egg released, egg is not fertilized.
When the, uh, when the released egg is not fertilized, जो एग रिलीज हुआ है, when the released egg, जो एग निकला है, ओव्यूलेशन, फिर कह रहा है, मैंने पहले कहा था बेटा, पहले लेक्चर में कहा था ओव्यूलेशन मेंस्ट्रुअल साइकिल पूरी पढ़ लेना, अदरवाइज दिक्कत आएगी। तो ओवम से, अ, फॉलिकल जो होता है उसके अंदर से जब ओवम हमारा बाहर निकल के आता है, एग बाहर निकल के आता है और वो फर्टिलाइज नहीं हुआ है, यहाँ पे आता है तो फर्टिलाइज हो जाना चाहिए था, फर्टिलाइज नहीं हो पाया क्योंकि स्पर्म नहीं पहुँचा, ठीक है। कॉर्पस ल्यूटियम डीजनरेट, ये बात पता होगी, कॉर्पस ल्यूटियम जब प्रोजेस्टेरोन लेवल को मेंटेन करता है ये टूट जाता है and oestrogen and progesterone production is reduced. तो देखो यहाँ पे क्या क्या लिखा हुआ है, कॉर्पस ल्यूटियम रिग्रेशन टूट गया है और प्रोजेस्टेरोन लेवल डिक्रीज हो गया है, प्रोजेस्टेरोन लेवल डिक्रीज कर गया है, ठीक है, अब वो डिक्रीज कर गया। Endometrial cells are sensitive to this reduction in progesterone level. जो एंडोमेट्रियल सेल्स होते हैं, यानी कि जो सबसे अंदर की इस लेयर के जो सेल्स होते हैं, वो ये जो प्रोजेस्टेरोन लेवल गिर गया है इसके लिए बहुत ज्यादा सेंसिटिव होते हैं। जैसे ही लेवल गिरता है, ठीक है, ये रिलीज कर देते हैं क्या, प्रोस्टाग्लैंडिन। कौन? एंडोमेट्रियल सेल प्रोस्टाग्लैंडिन रिलीज कर देंगे, तो प्रोजेस्टेरोन लेवल डिक्रीज करेगा, प्रोस्टाग्लैंडिन क्या हो जाएँगे, रिलीज हो जाएँगे, एंडोपेरोक्साइड्स रिलीज हो जाएँगे और मेटाबोलाइट्स रिलीज होंगे, प्रोस्टाग्लैंडिन का प्रोडक्शन इंक्रीज कर जाएगा। अब जैसे ही प्रोस्टाग्लैंडिन का लेवल इंक्रीज करेगा, इंक्रीज मायोमेट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, कॉन्ट्रैक्शन भी इंक्रीज कर जाता है, उसको कौन बढ़ावा दे रहा है, प्रोस्टाग्लैंडिन। तो देखो यहाँ पे क्या, क्या दे रखा है, अ, ओके, थोड़ा यहाँ कहानी समझ लें। तो प्रोस्टाग्लैंडिन इंक्रीज होने की वजह से मायोमेट्रियल कॉन्ट्रैक्शन इंक्रीज कर गया है, इसकी वजह से रिड्यूस ब्लड फ्लो इस्केमिया हो गया, जो ब्लड कैपिलरीज थी वो पिचक गई हैं, तो यहाँ की जो मसल्स हैं, ये सब जो मसल्स हैं, यहाँ पर क्या हो गया है, आसपास के जो मसल्स हैं, कोई यहाँ पे एक तरफ दिखा दिया ब्लड कैपिलरीज को, चारों तरफ होती हैं, वो जो ब्लड कैपिलरीज दब जाती हैं तो मसल्स के पास क्या है, ब्लड की सप्लाई नहीं हो पा रही है, ब्लड की सप्लाई रुक गई है, तो यहाँ पर क्या होगा, पेन स्टार्ट हो गया। क्यों? इंक्रीज यूट्रिन एक्टिविटी की वजह से यूट्रिन इस्केमिया हो गया है, यानी कि ब्लड की सप्लाई कम हो गई है। सेंसिटाइजेशन ऑफ नर्व टर्मिनल्स, जो हमारी नर्व्स थे, ब्रेन से जो नसें आ रही हैं, वो प्रोस्टाग्लैंडिन एंड एंडोपेरोक्साइड के लिए क्या है, सेंसिटाइजेशन यानी कॉन्ट्रैक्शन होगा और इन केमिकल को सेंस करके वो और भी ज्यादा पेन को क्रिएट करवा रही हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये यहां से इस तरीके से साइकिल स्टार्ट हो रही है, तभी समझ में आएगी बेटा अगर आपको, आ, ये मेंस्ट्रुएशन का, ओव्यूलेशन का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है फर्स्ट ईयर का, अदरवाइज ये समझने में बहुत दिक्कत आने वाली है। आगे देखते हैं अब क्या बोल रहा है यहाँ पर, ठीक है। Primary dysmenorrhoea occurs when prostaglandin PGF2 alpha and PGEA, exact नाम बता दिया, are released in excess amount by endometrial cells. तो दर्द तभी होगा जब ये प्रोस्टाग्लैंडिन बहुत ज्यादा मात्रा में निकल जाएँगे, निक-, किसके द्वारा निकाले जाएँगे, एंडोमेट्रियल सेल्स। ये सब तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन है बेटा।
Prostaglandin act in the following two ways, दो तरीके से काम करते हैं। Spiral arteries vasospasm leading to the ischaemic necrosis, जो स्पाइरल आर्टरी का वैसोस्पास्म है, स्पाइरल आर्टरी जो इसके आसपास आर्टरीज हैं वैसोस्पास्म, वो क्या हो गई हैं, दब गई हैं, ठीक है, जिसकी वजह से इस्केमिया और नेक्रोसिस सेल की डेथ होती है। And shedding of superficial layer of endometrial, जिसकी वजह से जो ऊपर की लेयर होती है ये वाली, ये वाली लेयर क्या होती है, टूट टूट के बाहर आती है, जिसको हम ब्लीडिंग कहते हैं, ठीक है। इंक्रीज मायोमेट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, और साथ साथ में ये मायोमेट्रियल का कॉन्ट्रैक्शन बढ़ाते हैं। जितना ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन होगा उतनी ज्यादा सेल्स टूटेंगे, फिर प्रोसेस क्या हो पाएगी, वो साइकिल पूरी हो पाती है, लेकिन इसकी वजह से फिर पेन भी होता है। लेकिन बात समझ में आ रही है। क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन की बात करें तो begins few hours before और just with the onset of menstruation, ये जो आ, कुछ घंटे ही पहले या कुछ टाइम पहले ही स्टार्ट होता है pain. Last for few hours may extend to 24 hour but rarely 48 hour. वो कुछ घंटों तक रह सकता है या 24 घंटे तक, और 48 आवर इससे ज्यादा तो नहीं रहेगा, ठीक है। स्पास्मोडिक एंड कन्फाइंड टू, ये स्पास्मोडिक होता है, स्पास्मोडिक ऐठन नुमा, ठीक है, जैसे ऐठता है ना, ऐठन होती है उस टाइप से रहेगा ये। And confined to lower abdomen, पेट के निचले हिस्से, नाभि से निचले हिस्से का वहीं पे दर्द होगा केवल। And may radiate to back and medial aspects of thigh, thigh वगैरह तक दर्द है ना, रेडिएट, रेडिएशन मतलब जो पेन यहां से था यहां से लेके थाई तक ऐसे करके फैल सकता है, दोनों टांगों की थाई तक रेडिएट कर सकता है। नॉइजा लग सकता है, जी मिचला सकता है, उल्टी जैसा लगेगा, थकान होगी, डायरिया हो सकता है, सर दर्द हो सकता है, ठीक है। ये इसके क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन है। नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की बात करें तो आप एक्सरसाइज कीजिए, हीट यूजिंग हॉट बाथ और हॉट पैड और हॉट वाटर बॉटल जो है ना, गर्म पानी भर के बोतल का पेट के ऊपर लगाते हैं, वो काम कर सकते हैं। और heat patch on your lower abdomen में ईज मेंस्ट्रुअल क्रैम्प, उस क्रैम्प को हल्का कर सकते हैं। Dietary supplement, a number of studies have indicated that vitamin E, अगर डाइट की बात करें तो vitamin E, omega three fatty acid, vitamin B one, vitamin B six and magnesium supplement में इफेक्टिवली रिड्यूस मेंस्ट्रुअल क्रैम्प। ये सारी डाइट लेने से आपको क्रैम्प में क्या हो सकता है, हेल्प मिल सकती है। Avoid alcohol and tobacco, alcohol और तंबाकू ना खाएं। रिड्यूस स्ट्रेस, अगर किसी को स्ट्रेस है तो उसको कम करने की कोशिश करें। फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की बात करें तो यहां पर देखो क्या है, first line therapy for primary dysmenorrhoea generally involve non steroidal anti inflammatory drugs और हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्शन। दो ड्रग्स प्रायोरिटी पर रखे जाते हैं। हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्शन तब इस्तेमाल किया जाता है अगर कपल को प्रेगनेंसी नहीं चाहिए तो, तो हम कॉन्ट्रासेप्शन मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं करेंगे।
और सबसे जरूरी क्या है, NSAID, NSAID non steroidal anti inflammatory drugs पढ़ चुके हो, उसके एग्जांपल याद है, जिनको याद है वो यहाँ पे छोड़ सकते हैं। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव के ड्रग्स जिसको याद है वो यहाँ पे छोड़ दो, बस इतना समझ लें कि ये ड्रग्स है, उसके एग्जांपल लिख के चले आएंगे, काम हो जाएगा। इसीलिए कहा पुरानी पढ़ाई जरूरी है। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री जो पढ़ रखी है, यानी कि पुराना जो पढ़ के आ रहे हो वो इंपॉर्टेंट है सब कहीं ना कहीं। फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, फार्माकोलॉजी और pharmacotherapeutics, ये तीनों आपस में मैच कर जाएंगे। अगर एक भी चीज अच्छे से पढ़ लोगे तो वो दूसरे में हेल्प करेगा, दूसरा तीसरे में, इस तरीके से पढ़ाई अच्छी हो जाएगी। एनएसआईडी की बात करें, सिंपल एनाल्जेसिक होते हैं, दर्द को निवारण करते हैं, ठीक है। Reduce primary dysmenorrhoea pain via inhibition of PG synthesis, है ना, प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को रोक देते हैं तो पेन में कम आती है। एग्जांपल, सॉरी पेन कम हो जाता है। एग्जांपल क्या है, diclofenac, ibuprofen, ketoprofen and meclofenamate, mefenamic acid और नेप्रोक्सिन और एस्प्रिन, ये इसके अंदर इस कैटेगरी में आते हैं। ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव की बात करें, व्हेन एनएसआईडी फेल्स और आर कॉन्ट्राइंडिकेटेड, अगर एनएसआईडी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं या फेल हो जाती है, और व्हेन कॉन्ट्रासेप्शन इज डिजायर्ड, जब कॉन्ट्रासेप्शन चाहिए, प्रेगनेंसी नहीं चाहिए मतलब, hormonal contraception is viable and effective, ये ज्यादा अच्छा होता है और इफेक्टिव होता है, ठीक है। ट्रीटिंग प्राइमरी dysmenorrhoea, एग्जांपल क्या है, लिवेनो, levonorgestrel, ethinyl oestradiol, medroxy progesterone, तीन नाम याद कर लोगे, दो नाम उसके, दो नाम इसके, ठीक है, या यहीं पे एग्जांपल दे दो। क्लियर है बातें। अब दिक्कत क्या है, प्राइमरी में तो कोई दिक्कत नहीं, प्राइमरी नॉर्मल होता है, उसमें मतलब कोई आपको बीमारी नहीं है। जब सेकेंडरी dysmenorrhoea होता है, इसे हम कंजेस्टिव भी कहते हैं, डीप और डल एक। कंजेस्टिव क्यों कहा गया, अभी हम बात को समझेंगे। कंजेशन, जगह कम हो जाती है, जगह कम हो जाती है यूट्रस में। फिर कह रहा हूं यूट्रस का पूरा कॉन्सेप्ट दिमाग में होना चाहिए, यूट्रस का शेप दिमाग में होना चाहिए, जो हम लोगों ने फर्स्ट ईयर में पढ़ा हुआ है। अगर वो नहीं है तो यहाँ दिक्कत आने वाली है थोड़ी सी। और जो दर्द होता है डल, बहुत हल्का हल्का दर्द होता है। पहले जो हमने पढ़ा उसमें दर्द बहुत तेज था, डीप अंदर की तरफ दर्द होता है एकदम। देखते हैं इसको, समझते हैं। डेफिनेशन की बात करें तो secondary dysmenorrhoea is pain caused by disorder in the women's reproductive organ. अगर वुमेन्स के किसी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में कोई पेन प्रॉब्लम है तो ये दर्द होता है, such as endometriosis, adenomyosis, uterine fibroids और इन्फेक्शन। इस टाइप की कोई प्रॉब्लम है तो उसको क्या होगा, सेकेंडरी dysmenorrhoea होगा। Pain usually begins earlier in the menstrual cycle and last longer than common menstrual cramp. काफी पहले, यानी कि करीब हम कह सकते हैं तीन चार दिन पहले से पेन स्टार्ट हो जाता है और दो दिन से ज्यादा तक दर्द रहता है। ऊपर ऐसा नहीं थी कंडीशन प्राइमरी में, ठीक है। एटियोलॉजी की बात करें तो endometriosis, a condition in which the tissue lining the uterus, endometrium, ठीक है ना। एंडोमेट्रियोसिस मतलब जो टिश्यू यूट्रस के अंदर की सबसे अंदर की जो टिश्यू होती है उसके ऊपर की जो परत होती है, found outside of the uterus, uterus से बाहर निकल आती है वो जब ग्रो करती है ना एंडोमेट्रियम, याद है एंडोमेट्रियम ग्रो करती हैं, ठीक है, वही बाद में लेयर टूट के बाहर आती है। जब वो ग्रो करती है तो यूट्रस से बाहर आ जाती है, बाहर उसका मतलब अपने एरिया से ज्यादा फैल जाती हैं, बड़ी हो जाती हैं। Because these pieces of tissue bleed during your period, they can cause swelling, scarring and pain. ठीक है, वो जो यूट्रस मतलब जो एक्स्ट्रा एंडोमेट्रियम बाहर आ गया है, वही क्या होता है, पीरियड के दौरान टूटेगा और ब्लीड करेगा, तो इसकी वजह से आपको स्वेलिंग आ सकती है, स्कैरिंग हो सकता है और पेन हो सकता है। Adenomyosis, a condition where lining of the uterus grow into the muscles of the uterus, यानी कि जो एंडोमेट्रियम बना है वो मसल्स के अंदर ग्रो कर गया है। अब मसल्स के अंदर घुसेगा तो पेन तो करेगा, ठीक है। This condition can cause the uterus to get much bigger than it should be. वो यूट्रस आपका काफी बड़ा दिखाई पड़ेगा जब आप उसको चेक कराओगे अल्ट्रासाउंड वगैरह, ठीक है। Along with abnormal bleeding and pain, bleeding भी नॉर्मल नहीं होगी क्योंकि आ, वो अंदर घुस गया है मसल्स के और पेन भी काफी ज्यादा होगा। Pelvic inflammatory disease, an infection caused by bacteria that starts in the uterus, bacteria की वजह से कोई इन्फेक्शन हुआ जो यूट्रस से स्टार्ट होगा, and can spread to other reproductive organ, और वो फैल गया है कि और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में, ठीक है। PID can cause pain in stomach और पेन ड्यूरिंग सेक्स, ये पेट के अंदर पेट में दर्द कर सकता है या ड्यूरिंग सेक्स ये पेन करेगा पीआईडी की वजह से। Cervical stenosis, narrowing of the cervix, cervix काफी पतला हो गया है, और the opening of the uterus, uterus की ओपनिंग काफी पतली है, ठीक है, उस कंडीशन में पेन रहेगा। Fibroids, benign tumour growth on the inside, outside और the walls of the uterus, uterus के दीवार पे अंदर या बाहर कहीं पे छोटी छोटी गांठें ऐसी हो जाएं। A sexually transmitted infection, STD हो गया हो, एंड ओवेरियन सिस्ट और ट्यूमर, ओवर ओवरी में कोई सिस्ट है या ट्यूमर है तो उस केस में भी क्या है, ये सेकेंडरी dysmenorrhoea हो सकती है। तो कई सारी कंडीशन है सेकेंडरी dysmenorrhoea का। ऊपर का जो कंडीशन देखी थी हम लोगों ने, इन सब की वजह से क्या होता है, जो यूट्रस होता है कंजेस्टेड हो जाता है। इसी वजह से यहां पे से क्या बोला गया है, कंजेस्टिव बोला गया है। क्लियर है? आगे आते हैं पैथोजेनेसिस की बात करें तो mechanism of pain in secondary dysmenorrhoea is due to pelvic congestion. Main वजह क्या है पेन का, पेल्विक कंजेशन। वहां पे यूट्रस ऐसे ना बड़ा जैसा हो जाता है तो अंदर जगह बहुत कम बचती है। ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ यूट्रिन वीन, अब वो बड़े होने की वजह से जो यूट्रिन की वीन्स हैं, जो नसें हैं, वो दब जाती हैं, वो रुक जाती हैं। Which is more marked in the pre menstrual period, जो कि क्योंकि जब क्या है लेयर ग्रो कर रही है हमारी, एंडोमेट्रियम जब ग्रो कर रही है उस समय पेन ज्यादा होगा क्योंकि वो ग्रो करती चली जा रही है। और जब पीरियड्स होंगे तो वो लेयर तो टूट के बाहर हो जाती है, तो हमको रिलैक्स हो जाता है। यानी जो फीमेल्स सेकेंडरी dysmenorrhoea की उससे प्रॉब्लम से जूझ रही हैं, उनको जब पीरियड्स होने वाले होंगे चार पांच दिन पहले पेन बढ़ता चला जाएगा और पीरियड्स के पीक तक आते आते एकदम पेन बढ़ जाएगा, और जैसे पीरियड स्टार्ट हो जाएंगे पेन हल्का होता चला जाएगा, क्योंकि वो जो लेयर बड़ी थी एंडोमेट्रियम वो धीरे धीरे टूट टूट के बाहर हो जाती है और वापस से यूट्रस हमारा नॉर्मल हो जाता है, कंजेशन खत्म हो जाता है।
Pain increase in its severity as menstruation approaches, जैसे जैसे मेंस्ट्रुएशन की एकदम पास आ जाता है पेन की सीवियरिटी बढ़ जाती है। And is relieved by the onset of menstrual flow, और ज-, वैसे ही जैसे ही फ्लो स्टार्ट हो जाएगा, ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाएगी, रिलैक्स हो जाएगा। Due to diminution of pelvic congestion, diminution मतलब कमी आ जाती है किसमें, पेल्विक कंजेशन में। कंजेशन में जैसी कमी आएगी तो हमारी जो यूट्रिन वीन्स थी दबना बंद हो जाती हैं और हमको रिलैक्स मिल जाता है। Clinical manifestation, pain is continuous, pain लगातार होगा, डल हल्का रहेगा in lower abdomen, situated in the back and front without any radiation, या तो आगे की तरफ होगा या पीछे की तरफ होगा, लेकिन थाइस वगैरह में पेन नहीं जाता इसका, जैसा कि प्राइमरी में था वो रेडिएट होता हुआ थाइस वगैरह तक फैलता था, इसमें ऐसा नहीं होगा। Appear 3 to 5 days prior to the period, 3 से 5 दिन पहले से स्टार्ट हो जाएगा, प्राइमरी में ऐसा नहीं था। Relief with the start of bleeding, जैसे ब्लीडिंग हो जाती है वैसे ही आराम पड़ जाएगा। मैनेजमेंट की बात करें तो यहां पर देखो क्या है, बीमारी कौन सी है, यहां पर आपको कोई प्रॉब्लम है उसकी वजह से आपको पेन हो रहा है, तो यहां पे इसलिए मैनेजमेंट का भी क्या है इसके अंदर, in case of secondary dysmenorrhoea the treatment is dependent on the nature of underlying pathology. आपको कौन सी प्रॉब्लम है, जो हम लोगों ने यहां पर ये तमाम प्रॉब्लम पढ़ी है 6-7 तरीके की, आपको किस टाइप की प्रॉब्लम है तो मैनेजमेंट भी उसी हिसाब से होगा आपका, ठीक है। If the pathology is not amenable to medical therapy, अगर पैथोलॉजी जो है वो ठीक नहीं हो पा रही है, आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं हो पा रही है मेडिकल थेरेपी से, the symptoms may only relieved by hysterectomy, यानी कि फिर अल्टीमेटली आपको यूट्रस को कट करके बाहर निकालना पड़ेगा। However the role of physical therapy in such cases will consist of pre and post operative physical treatment, ठीक है। उसके बाद फिजिकल थेरेपी चलती रहती है अपनी, वो एक अलग चीज होगी। तो सीधी सी कहानी ये है, कौन सी प्रॉब्लम है उसके हिसाब से ट्रीटमेंट चलता है, और अगर रिलीज, रिलैक्स नहीं होता है तो अल्टीमेटली हिस्टेरेक्टोमी यानी कि आप यूट्रस को कट करके गर्भाशय को बाहर निकालना पड़ जाता है। क्लियर है बातें? तो इसके मैनेजमेंट में इतना ही रहेगा क्योंकि प्रॉब्लम के हिसाब से हमारी दवाइयां चलती हैं। क्लियर है बातें? तो ये अपना लेक्चर यहाँ पे खत्म हो जाता है। तो फिर कह रहा हूं बेटा, लेक्चर कम समझ में आ रहा है क्योंकि टर्म्स बहुत ज्यादा वैसी लग रही हैं, तो फर्स्ट ईयर का एचएपी का मेंस्ट्रुअल साइकिल और स्पर्मेटोजेनेसिस वगैरह को अच्छे से पढ़ लें, रिवाइज कर लें, काम ही आएगा बेटा, वो इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है ना। और पीडीएफ का लिंक नोट्स का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है, ऐप है, ठीक है, यूज कर सकते हो, काफी सारे बच्चे इसका यूज कर रहे हैं। उसके बाद भी कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कॉल कर लें। और सबसे जरूरी चीज, पढ़ाई करते रहें, रिवाइज करते रहें। All the best.